वेलकम टू माइ चैनल आस फ्रेंट्स देखिए मैं आपनों को कैन्वास का ये प्लास्टिक कैन्वास आता है मार्केट में इसलिए मिल जाता है इसका मैं थाल कबर या थाल पोस बनाना बताऊंगी जो कि बहुत इज़िए इसकी देखिए मैंने कटिंग कर ली है गोल कर लेनी है उसके बाद फ्रेंट्स देखी हमारा कुछ सेव ऐसा आएगा जब हमने कटिंग कर लेनी कटिंग करने के बाद फ्रेंट्स हमने ये देखे सारे फ्लावर है तो इसको हमने कैसे लगाना है ये हम स्टार्ट करते हैं फ्रेंट्स हमने ये देखे सुईली है अब देखे फ्रेंट्स हमने ये ऐसे यहाँ पे नहीं लगाना है इसको ये लाश्ट वाला देखे जो लाश्ट वाली हमारी ये पोर्शन है इसको ऐसे लगाना है ताकि ये जब हम थाली को ढखे तो ये नीचे लटक पे आए तो हम इसको ऐसे ही लगाना स्टार्ट करते हैं फ्रेंट्स उसके बाद फ्रेंट्स हम सेकंड कलर ये लिए हैं सेकंड कलर लगाएंगे हाँ पर आपने देखिए ये साइड में लगाते हुए कंपलेट करना है ऐसे ही देखिए ताकी हमारा ऐसे बन कर आए फ्रेंट्स अब देखिए थरड हम यहाँ पर लगाएंगे अब थरड हमने यहाँ पर लगाना है और लास्ट वाला ये पोर्डशन हमने लेके यह देखिए यह हम ऐसे ही complete करते हुए देखिए हमने ऐसे ही complete करना है अब हम यह red white का लेंगे इसका कुछ portion ऐसे लेके फिर देखिए यह हम गुलाई में पहुँच जाएंगे friends उसके बाद हमने यह black और orange का कुछ portion लेके फिर यहाँ पे लगाएंगे और यह हम ऐसे ही टक करते हुए देखिए कितना प्यारा लग रहा है यह ऐसे बन कर आएगा तो हम पूरा यह complete करते हैं friends जल दिली देखिए फिर हमने यह orange का कुछ यह last dollar portion लेके यह देखिए फिर हम red white का लेंगे लेके फ्रेंड्स फिर हम यह इसका लेंगे सौरी ओरंज का देखिए friends हमारा यह ऐसे ही बन कर हमने और इंज लगाना है यह देखिए फ्रेंड्स थोड़ा नजदीक नजदीक हो गया लेकिन हमने बराबर में ही लगा कि इसको complete करना है देखिए झाल झाल ऐसे फ्रेंड अब हमने यहाँ पर देखिए रेड को लगाना है रेड वाइट उसके बाद फ्रेंड्स देखिए हम यहाँ पर फिर यह वाला लगाएंगे ऐसे ही हमने यह कंप्लेट करना है बिल्कुल भी कुछ भी यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा यह बनकर आता है आप लोग जरूर ट्राई करिए और लाश्ट वाला हम यह लगाएंगे यह देखिए हमने चारो साइड इसको लगा लिया है अब हम इसकी कटिंग कर देंगे उनकी कटिंग हमने कर देनी है फ्रेंड्स यह देखिए इसकी कटिंग कर दी यहां पर थोड़ा लूज हो गया तो आपने टाइट्ली वह में जल्दिल्दी में आप लोग को बताने के लिए पिर ऐसा हो गया आप थोड़ा टाइट्ली इसको करेंगे रखेंगे आप देखे फ्रेंड्स हमने क्या करना है एक फ्लावर हमने ये औरंज की पीच में रखनी है सिर्फ एक फ्लावर इसको भी हम बीच में टक कर लेंगे ये देखे फ्रेंड्स हमारा ये बीच में सब टक हो गया है और सारे फ्लावर हमारे यहाँ पे टक हो गया है अब हमने क्या करना फ्रेंड्स देखिए ये हमारा थाल कबर समझ लेजी तैयार हो गया और ये सारे हमने लटकन लिए हुए है आप लटकन चाहे तो लगाए या ना लगाए या आपके उपर डिपिंट करता है लेकिन हम चारो साइड में हापे लटकन यूज करेंगे लटकन को मैंने बताया फ्रेंट्स आपने सुई से नहीं लगाना है सिर्फ आपने यूँ ले जाके और यूँ इसके बीच से ऐसे निकाल के देखिए